नमस्कार दोस्तों, welcome to the Neev Institute YouTube channel. मैं हूं विवेक शर्मा और मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने जा रहा हूं Simplification का सेट वन इस वीडियो में। लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था Himachal Pradesh state cooperative bank के बारे में कि जो एग्जामिनेशन हाल ही में निकला है उसमें क्या पैटर्न रहेगा, क्या सिलेबस रहेगा और क्या हमारी स्ट्रेटजी प्रैक्टिस होनी चाहिए। उसी में हम फर्स्ट लेक्चर ले उसमें मैंने आपको बताया था कि आपको Simplification के पाँच से लेकर दस क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे और ये क्वेश्चन आपको एक टाइम बाउंड मैनर में करने होंगे। तो इन पाँच से दस क्वेश्चन को अगर आप पाँच मिनट में, अगर दस क्वेश्चन है तो पाँच मिनट में, अगर पाँच क्वेश्चन है तो ढाई मिनट में कर पाते हैं तो आप और क्वेश्चन के लिए अच्छा टाइम दे पाएंगे। तो हमारी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, हमारा अप्रोच क्या होनी चाहिए, हमारी टेक्निक क्या होनी चाहिए क्वेश्चन सॉल्व करने की, वो हम इस सीरीज में डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। आप स्क्रीन आप स्क्रीन पे क्वेश्चन देख पा रहे होंगे। थोड़ा सा जनरल डिस्कशन कर लेते हैं हम कि जो भी हमारे Simplification के क्वेश्चन होंगे वो एक ही बात पर डिपेंड करेंगे। वो बात आपने ध्यान रखनी है, वो होती है बॉडमास। आप लोगों ने बात हमेशा सुनी होगी अपनी बचपन की क्लासेस में कि बॉडमास के नाम से एक चीज़ होती है। Simplification को सॉल्व करने के लिए हमें इस चीज़ का यूज़ करना होता है। अब ये बॉडमास होता क्या है, ये चीज़ वो होती है जैसे आपके पास एक ही क्वेश्चन में अगर सारी सारी चीज़ें दे दी है, जैसे एडिशन भी दे दी, सब्ट्रैक्शन भी दे दी, मल्टीप्लिकेशन भी दे दी, ब्रैकेट्स दे दी, भाग करने को बोल दिया, तो आपको एक सीक्वेंस में सॉल्व करना होता है और वो सीक्वेंस होता है बॉडमास का सीक्वेंस, जिसमें बी स्टैंड फॉर ब्रैकेट। देखो ब्रैकेट भी तीन तरह की होती है ना, एक ये वाली, एक ये वाली, एक ये वाली। तो सबसे पहले आपको ब्रैकेट सॉल्व करनी होती है, ठीक है, पहले ये वाली, फिर ये वाली, फिर ये वाली, और उसके बाद आपको ऑफ सॉल्व करना होता है, फिर आपको डी फॉर डिवीजन मतलब भाग करना होता है, एम फॉर मल्टीप्लिकेशन मतलब गुना करना होता है, ए फॉर एडिशन और एस फॉर सब्ट्रैक्शन। मतलब जब भी क्वेश्चन में सब कुछ इकट्ठा आ गया, जोड़ने को बोल दिया, घटाने को बोल दिया, गुना करने को बोल दिया, तो सबसे पहले आप सॉल्व करेंगे अगर उसमें ब्रैकेट है तो ब्रैकेट को, उसके बाद सॉल्व करेंगे ऑफ को। देखो ऑफ का मतलब होता मल्टीप्लिकेशन ही है, बट इस केस में ये डिवीजन से पहले सॉल्व होता है, तो ऑफ को डिवाइड से पहले सॉल्व करेंगे, उसके बाद क्या करेंगे भाग, उसके बाद गुना, फिर जोड़ेंगे, फिर घटाएंगे। तो ये तरीका होता है Simplification के क्वेश्चन को सॉल्व करने का। तो इस बात को ध्यान में रखते हुए अब क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू करेंगे। तो देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। अब देखो मेरा काम है आपको यहाँ पे अप्रोच सिखाना कि आपको क्वेश्चन करना कैसे है। तो फर्स्ट अप्रोच क्या होनी चाहिए आपकी, आप क्वेश्चन को माइंड में कर सकें, माइंड में कर सके, that mean pen का जितना कम यूज करेंगे उतना फास्ट आप कर पाएंगे। जैसे कि मान लो ये क्वेश्चन करना होता तो सबसे पहले आप देखते थे कि thirty three point three three percent है और आपको पता होता कि वो कितना होता है वन बाई थ्री, और ऑफ का मतलब क्या होता है मल्टीप्लाई, तो one by three into three sixty, और आपको पता है पहले ऑफ सॉल्व करना है, तो ऑफ सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे one by three into three sixty, तो तीन से तीन सौ साठ को काटेंगे तो कितना आ जाएगा एक सौ बीस।
प्लस 12.5 कितना होता है, वन बाई एट, ऑफ का मतलब होता है गुना, तो वन बाई एट गुना आठ सौ बत्तीस मतलब आठ से आठ सौ बत्तीस को काटेंगे तो आठ एकम आठ, तीन कटता नहीं है, जीरो आएगा, आठ चौके बत्तीस आ जाएगा, ठीक है। तो इतना जाएगा एक सौ चार, मतलब एक सौ बीस प्लस एक सौ चार बराबर है एक सौ बीस प्लस कितना, तो एक सौ चार आंसर। तो आपकी सिंपलेस्ट अप्रोच क्या होनी चाहिए कि आप क्वेश्चन को माइंड में करें, बिना लिखे करें। मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ आपको समझाने के लिए, क्लियर है। जिन बच्चों को ये बात समझ नहीं आई उसके उनको मैं थोड़ा सा डिटेल्स का सोल्यूशन करवा देता हूँ। देखो डिटेल में अगर इसका सोल्यूशन देखें तो आप सबसे पहले परसेंटेज को सॉल्व करना शुरू करेंगे, क्योंकि परसेंटेज का क्वेश्चन है, और अगर आपको परसेंटेज का टॉपिक नहीं आता है दैट मीन आप इस क्वेश्चन में फंस जाएंगे, ठीक है। तो परसेंटेज ही सबसे इम्पोर्टेंट नींव है, ठीक है। नींव है किसकी, अर्थमेटिक पोर्शन की। अगर आपको अर्थमेटिक पोर्शन अच्छे से करना है तो आपको परसेंटेज आना चाहिए, और परसेंटेज आएगा कैसे, प्रैक्टिस से। तो आप लोगों के लिए मैं जल्दी ही एक परसेंटेज की वीडियो लेके आऊँगा जिसमें आपको मैं ये सिखाऊंगा कि परसेंटेज को एकदम फास्ट कैसे कन्वर्ट करते हैं फ्रैक्शन में, ठीक है। यहाँ पे अगर देख लीजिए तो हमारे पास है thirty three point three three percent, बहुत सिंपल सा बेसिक सा परसेंटेज है। अगर इसको मैं सहियों की फॉर्म में बोलूँ तो इसको इस तरीके से लिखते हैं thirty three one by three percent, ठीक है। और आप चीज़ों आप लोगों को ये चीज़ सॉल्व करने आती होगी, कैसे करते हैं, इसको इससे मल्टीप्लाई करते हैं, उसमें इसको ऐड करते हैं तो कितना आएगा, थर्टी थ्री इंटू थ्री, तैंतीस into three ninety nine plus one hundred by three और परसेंटेज। और इस परसेंटेज का मतलब ही क्या होता है, इस परसेंटेज का मतलब होता है वन बाई हंड्रेड, ठीक है। तो हंड्रेड से हंड्रेड कटेगा, कितना आएगा, वन बाई थ्री। ये चीज़ अगर आप इतना टाइम देंगे क्वेश्चन करने में तो आपका क्वेश्चन बहुत लेट सॉल्व होगा, आपके पास टाइम नहीं बचेगा। इसलिए आपको करना क्या है, इस चीज़ को पहले से ही इतना रिवाइज कर लेना कि आपको पता हो। तो 33.33% कितना आता, वन बाई थ्री। ऑफ का मतलब होता है मल्टीप्लाई, 360 आप लिखते, प्लस सिमिलरली 12.5 को मैं 12 से एक बटा दो लिख सकता हूँ, और इसको करेंगे बारह दूना चौबीस और एक पच्चीस बटा दो। और परसेंटेज का मतलब क्या होता है, वन बाई हंड्रेड। पच्चीस से हंड्रेड कटा कितना आया, चार, तो ये कितना आएगा वन बाई एट। तो साढ़े बारह परसेंट कितना होता है, वन बाई एट। ऑफ का मतलब multiply eight three two is equal to one twenty plus x. काटेंगे तीन एकम तीन, तीन दूना छः जीरो, आठ एकम आठ, तीन कटता नहीं है तो जीरो लगेगा, आठ चौका बत्तीस, एक सौ बीस प्लस एक सौ चार बराबर है एक सौ बीस प्लस एक्स। अब इसको जोड़ने नहीं लगेंगे इसको, आपको पता है कि ये एक सौ बीस प्लस एक सौ चार, दैट मीन ये भी एक सौ बीस और एक्स कितना हो जाएगा एक सौ चार। या आप ऐसा बोल लेंगे कि एक सौ बीस अगर उस साइड जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, जब माइनस का हो जाएगा तो ये आपस में कट जाएगा, तो एक्स कितना आ जाएगा one zero four, option one. Clear है? बट एग्जाम में आप इतना टाइम क्वेश्चन को सॉल्व करने में नहीं दे सकते। अगर आप इतना टाइम सॉल्व करने में लगा रहे हैं दैट मीन आप सिलेक्शन नहीं ले पाए। क्लियर है? तो आपको एक अप्रोच सीखनी है। अप्रोच क्या है कि आपको क्वेश्चन जितना कम हो सके उतना पेन यूज किए बिना करना है। जैसे कि नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन दिखा, सॉल्व करना शुरू किया, दिमाग में क्या आया, बॉडमास, सबसे पहले मतलब ब्रैकेट सॉल्व करनी है, तो आठ का स्क्वायर होता है चौंसठ और दो का क्यूब होता है दो दूना चार दूना आठ और सात का स्क्वायर होता है उनचास, मतलब आपको चौंसठ जमा आठ जमा उनचास करना है। जोड़ते हैं, चौंसठ और आठ कितना होता है, चौंसठ और आठ, देखो थोड़ा जोड़ना भी मैं आपको यहाँ पे सिखाऊंगा कि चीज़ों को जोड़ना कैसे है। चौंसठ और आठ नहीं जोड़ेंगे हम, जोड़ेंगे चौंसठ और दस, क्योंकि जोड़ना आसान है। चौंसठ और दस कितना होता है चौहत्तर, पर दस तो जोड़ना था, आठ जोड़ना था, दैट मीन दो कम जोड़ना था, तो कितना आएगा चौंसठ और आठ बहत्तर। अब बहत्तर प्लस क्या करना था आपको, सात का स्क्वायर मतलब उनचास, तो बहत्तर प्लस उनचास कितना हो जाएगा। अब बहत्तर और उनचास ना जोड़ के बहत्तर और पचास जोड़ लेते हैं, तो बहत्तर में पचास छिपा है और पचास और पचास कितना हो गया सौ, और बहत्तर में पचास और, और क्या था बाईस, तो सौ और बाईस कितना हो गया एक सौ बाईस। पर मुझे पचास तो जोड़ना नहीं था, मुझे कितना जोड़ना था उनचास, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा एक कम उससे एक सौ इक्कीस, मतलब ये चार, ये वाला पोर्शन एक सौ इक्कीस बन गया और ये पूरा रूट दे रखा है, तो चार का रूट कितना होता है टू इंटू टू फोर होता है ना, तो रूट कितना होता है टू, और एक सौ इक्कीस क्या होता है ग्यारह इंटू ग्यारह, मतलब इसका रूट कितना हो गया ग्यारह, तो ये कितना आ जाएगा चार इंटू एक सौ इक्कीस का रूट कितना आ जाएगा दो इंटू ग्यारह मतलब बाईस, ठीक है। और बाईस किस किसको गुना करें, ग्यारह से कि बाईस आ जाए, तो दो से, तो आंसर कितना आ जाएगा दो। अप्रोच समझ आई, ठीक है। तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन करना है। जिनको नहीं आया समझ वो समझेंगे कि सबसे पहले हम आठ का स्क्वायर करते वो चौंसठ आता, फिर दो का क्यूब करते तो दो दूना चार दूना आठ आता, फिर सात का स्क्वायर करते तो सात इंटू सात उनचास आता, ये ब्रैकेट बरकरार रहती और ये गुना चार होता और यहाँ पे रूट होता और बराबर है एक्स इंटू इलेवन होता। मैं बराबर है को एक्स लिख रहा हूँ। अब बॉडमास से इस ब्रैकेट को सॉल्व करते तो चौंसठ और आठ प्लस उनचास करते, तो इसको लिख के जोड़ना नहीं है, मैंने कैसे बोला आपको जोड़ने के लिए कि चौंसठ और आठ ना जोड़ के मैं दस जोड़ लेता हूँ, चौंसठ और दस चौहत्तर होता, पर दस तो जोड़ना नहीं था, आठ जोड़ना था, तो कितना आता है ये बहत्तर। बहत्तर प्लस उनचास ना जोड़ के मैं बहत्तर प्लस पचास जोड़ लेता हूँ, तो बहत्तर प्लस पचास कितना आ जाएगा एक सौ बाईस, पर मुझे पचास जोड़ना नहीं था, मुझे उनचास जोड़ना था, तो ये वाला पोर्शन कितना बचता एक सौ इक्कीस, तो ये बनता चार इंटू एक सौ इक्कीस का रूट बराबर है एक्स इंटू इलेवन। अब चार के फैक्टर होते हैं टू इंटू टू और एक सौ इक्कीस के फैक्टर होते हैं ग्यारह इंटू ग्यारह और उसका है रूट बराबर है एक्स इंटू इलेवन। तो आपको पता है रूट जब लेते हैं तो दो फैक्टर्स का एक पेयर लेते हैं, तो इसको लिखता दो इंटू ग्यारह, अब रूट हट जाता तो आता ग्यारह एक्स इंटू ग्यारह, ग्यारह से ग्यारह करता तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाती टू आंसर। अगेन इतना टाइम आपके पास एग्जाम में नहीं है, इसलिए आपको करना कैसे है क्वेश्चन वो आपको मैं स्टार्टिंग में बता रहा हूँ। शुरू में आपको अटपटा लग सकता है पर डेफिनेटली ये चीज़ आपको हेल्प करेगी, इसलिए आप जो मैं बोल रहा हूँ उन शब्दों पे ध्यान दीजिए। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन दिखा, बॉडमास दिमाग में आया, बॉडमास दिमाग में आया तो क्या दिखा कि इसमें तो भाग की टर्म है, तो भाग करना शुरू करता हूँ। तो मैं इसको बोल सकता हूँ कि ये बटा साठ इस तरीके से बोल रहा है, ठीक है। माइंड में काटेंगे, पंद्रह से साठ कटा कितना आया चार, चार से दो सौ बावन कटा कितना आया चार छिका चौबीस, एक बारह, चार तीन बारह, तो ये पोर्शन तो मेरे पास कितना बन गया तिरसठ। तिरसठ जमा एक सौ सत्तर बराबर है एक्स इंटू तिरसठ, तिरसठ जमा एक सौ सत्तर बराबर है तिरसठ जमा एक सौ सत्तर, दैट मीन ये कितना आता वन सेवेंटी। आई बात समझ में? तो यही है जिससे आप पाँच से दस सेकंड में क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? माइंड में क्वेश्चन करने में। जिनको नहीं समझ आया वो इसको डिटेल में देखेंगे कि किस तरीके से मैं बोल रहा हूँ आपको। मेरे को दिखा पंद्रह गुना दो सौ बावन भाग साठ था, तो भाग साठ को मैं ऐसे लिख सकता हूँ, ठीक है, प्लस वन सेवेंटी बराबर है एक्स प्लस तिरसठ। ये क्वेश्चन था, काटा मैंने पंद्रह से साठ कटा, पंद्रह चौका साठ, चार से कटा, चार छिका चौबीस, कितना बचा एक, तो कितना बन गया चार चौका, सॉरी यहाँ पे दो सौ छप्पन नहीं, यहाँ पे दो सौ बावन है, चार छिका चौबीस कितना एक बारह, तो चार तिया बारह, तो ये कितना बन गया तिरसठ। अब बन गया तिरसठ प्लस वन सेवेंटी बराबर है एक्स प्लस तिरसठ। ये तिरसठ उस साइड जाएगा तो घट जाएगा, तो ये आपस में कैंसिल आउट हो जाएगा, तो एक्स कितना आ जाएगा one seventy, option B answer. Clear है बात? अगेन इतना टाइम नहीं है एग्जाम में, इसलिए आपको करना कैसे है क्वेश्चन को माइंड में करना है, जितना कम पेन यूज करेंगे उतना फास्ट क्वेश्चन आपका होगा। चलो जी आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन दिखा, सॉल्व करना शुरू किया। बॉडमास से आपको सबसे पहले ब्रैकेट सॉल्व करनी है। अब ब्रैकेट में भी बहुत कुछ है, तो सबसे पहले आपको ये ऑफ सॉल्व करना है। सबसे पहले क्या सॉल्व करेंगे आप परसेंटेज। अब 25% आपको पता होना चाहिए कितना होता है, वन बाई फोर। तो वन बाई फोर ये हो गया, ऑफ का मतलब मल्टीप्लाई है, वन बाई फोर से चार सौ काटेंगे तो कितना आ जाएगा सौ, तो सौ वाला आ गया है पोर्शन, ढाई सौ ये है तो सौ और ढाई सौ कितना हो गया साढ़े तीन सौ, साढ़े तीन सौ और दस कितना हो गया तीन सौ साठ, तीन सौ साठ को नौ से भाग करेंगे तो नौ से छत्तीस को भाग किया तो क्या आएगा चार और एक जीरो है तो आंसर कितना आ जाएगा फोर्टी। आई बात समझ में? अगर नहीं आई तो डिटेल सोल्यूशन देखो क्या करेंगे आप, टू फिफ्टी आपके पास ये है प्लस पच्चीस परसेंट आपको पता है कितना होता है वन बाई फोर। कैसे लगा पता पच्चीस परसेंट, मैंने आपको स्टार्टिंग में बात बताई कि परसेंटेज का मतलब ही होता है वन बाई हंड्रेड, तो परसेंटेज हटा के मैं वन बाई हंड्रेड लिख लूँ, पच्चीस से हंड्रेड कटा कितना जाएगा फोर, पच्चीस चौका सौ, तो ये कितना जाएगा वन बाई फोर। तो मैं इस परसेंटेज को बोल सकता हूँ कि वन बाई फोर है into four hundred plus ten, और ये ब्रैकेट थी और ये भाग था नाइन, ये हमें बताना था। काटा चार से कटा कितना जाएगा हंड्रेड। अब ढाई सौ प्लस सौ, साढ़े तीन सौ प्लस दस, तीन सौ साठ और भाग नौ, तो नौ चौका छत्तीस, जीरो, आंसर कितना आ जाएगा फोर्टी। क्लियर है बात? फिर अगेन मैं रिपीट करूंगा कि इतना टाइम एग्जाम में नहीं है, आपको सीखना है एक अप्रोच। अप्रोच धीरे धीरे आप लोगों को आ जाएगी। जिन लोगों को क्वेश्चन बहुत आसान लग रहे हैं वो अपना क्वेश्चन सॉल्व करें, आगे बढ़े। जिन लोगों को समझने में थोड़ी सी दिक्कत आ रही है वो वीडियो को रोके, रिवाइज करें, क्योंकि आपको ये पेन इतना नहीं घिसना है अपना, ठीक है। आपको क्वेश्चन करना है माइंड में, जैसे मैं सबसे पहले क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूँ, आप लोगों को भी वैसे क्वेश्चन सॉल्व करना है। चलो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन दिखा, ऑफ दिखा, तो ऑफ सॉल्व करना है, मतलब चार इंटू पचास कितना हो जाएगा दो सौ, और ढाई सौ में से दो सौ चले जाएगा तो कितना हो गया पचास, तो ये वाला पोर्शन तो मेरा पचास हो गया। अब एक सौ पाँच में पचास जोड़, एक सौ पाँच में पचास जोड़ दूंगा, एक सौ पचपन ये वाला पोर्शन हो गया, अब प्लस तो नहीं कर सकता मैं, पहले क्या करना पड़ेगा, गुणा करना पड़ेगा। और पॉइंट सेवन का मतलब सात बटा दस होता है, दस से बीस कटा तो यहाँ पे कितना आ गया दो, और ये कितना आ गया सात दूना चौदह, और ये कितना बना था एक सौ पाँच ये था, पचास यहाँ से आया था, एक सौ पचपन ये था, जमा चौदह, एक सौ पचपन और दस एक सौ पैंसठ, पर मुझे दस थोड़ा जोड़ना था, मुझे चौदह जोड़ना था, तो मतलब एक सौ पैंसठ और चार कितना जाएगा वन सिक्सटी नाइन। और वन सिक्सटी नाइन किसका स्क्वायर होता है, तो आपको पता होना चाहिए किसका, थर्टीन का। ऑप्शन फोर आंसर क्लियर। जिन लोगों को अगेन समझने में दिक्कत आ रही है वो इस क्वेश्चन को दोबारा समझेंगे। इस क्वेश्चन को स्टार्ट करना शुरू करते हैं हम कहाँ से, बॉडमास से, और बॉडमास में सबसे पहले सॉल्व करते हैं हम ऑफ। तो मैं इसको सॉल्व करता तो मैं बोलता कि मेरे पास क्वेश्चन है 105 प्लस 250 माइनस चार गुना पचास प्लस zero point seven into twenty. तो सबसे पहले मैं इस गुना को सॉल्व कर लेता हूँ, तो यहाँ पे कितना जाता है माइनस दो सौ, एक सौ पाँच प्लस टू फिफ्टी प्लस, अब ये वाला मल्टीप्लाई भी सॉल्व करेंगे, और सेवन पॉइंट सेवन को मैं सेवन बाई टेन लिख सकता हूँ इंटू ट्वेंटी इस तरीके से, तो ये दो आता तो ये वाला पोर्शन कितना बन जाता चौदह। अब मैं घटाता हूँ, अब मैं ऐसे नहीं जो घटाने लगूँ कि मैं पहले जोड़ता हूँ फिर घटाता हूँ, मैं जो सिंपल घटाने में उनको घटाऊंगा। ढाई सौ में से दो सौ गया, पचास यहाँ बच गया, मतलब एक सौ पाँच प्लस पचास यहाँ बच गया, और यहाँ से कितना आता सात दूना चौदह, तो ये कितना बन गया वन सिक्सटी नाइन बराबर है क्वेश्चन मार्क का स्क्वायर, मतलब एक्स का स्क्वायर। अब स्क्वायर खत्म करने के लिए बोथ साइड रूट करना पड़ेगा, रूट से रूट कट जाएगा, और ये हमें पता है कि वन सिक्सटी नाइन क्या होता है तेरह इंटू तेरह एक्स, ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा x is equal to thirteen, option four. Clear है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन दिखा, सॉल्व करना शुरू किया, सबसे पहले ऑफ दिखा, दैट मीन हमें मल्टीप्लाई करना है, और परसेंटेज का मतलब क्या होता है हंड्रेड, दैट मीन ये हंड्रेड से हंड्रेड कट जाएगा, कितना आ जाएगा छत्तीस इंटू सिक्स, छत्तीस इंटू छः कितना होता है दो सौ सोलह। कैसे किया मैंने, छत्तीस इंटू छः दो सौ सोलह होता है ना, मैंने इसको ऐसे किया ना मैंने इसको ऐसे किया, ठीक है। जब भी आपको कोई टर्म्स मल्टीप्लाई करनी है, आपको मैं गुणा करने का तरीका बताता हूँ, वैसे तो आपको छत्तीस का टेबल भी आ सकता है, पर वो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा याद करना। आप इसको माइंड में करिए, आप छत्तीस इंटू सिक्स को ऐसे ना करके आप इसको ऐसे करिए, तीस इंटू सिक्स, तीस प्लस सिक्स छत्तीस हो गया इंटू सिक्स। अब ये आपको पता है कैसे होता है, इधर भी गुना होगा इधर भी गुना होगा, मतलब तीस इंटू छः होगा प्लस छः इंटू छः होगा। तीस इंटू छः कितना आएगा एक सौ अस्सी, और छः इंटू छः कितना आएगा छत्तीस, जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा टू सिक्सटी। थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स लगा, इसी चीज को माइंड में करेंगे और सिंपल लगेगा। देखो कैसे, मुझे छत्तीस इंटू छः करना था, मुझे पता है तीस इंटू छः भी करना है और छः इंटू छः भी करना है, और तीस इंटू छः बहुत सिंपल होता है, छः इंटू तीन अठारह और एक जीरो एक सौ अस्सी, और छः इंटू छः कितना होता है छत्तीस, तो एक सौ अस्सी और छत्तीस कितना आ जाएगा दो सौ सोलह। क्लियर है बात। तो आप सिंपली कितना बोलेंगे, इस क्वेश्चन को जब सॉल्व करना शुरू करेंगे, शुरू से शुरू करते हैं, क्या बोलेंगे, ऑफ दिखा आपको, बोलेंगे आप मल्टीप्लाई करना है, किसको करना है छत्तीस परसेंट को छह सौ से मल्टीप्लाई करना है, और परसेंटेज का मतलब आपको पता है हंड्रेड होता है, दैट मीन ये दो जीरो कट गई, तो छत्तीस इंटू छः कितना आ जाएगा दो सौ सोलह, तो ये वाला पोर्शन कितना आ गया टू वन सिक्स। अब तीन बटा आठ गुना एक सौ बारह, मतलब आठ से एक सौ बारह कटेगा तो आठ एकम आठ कितना बचेगा तीन बत्तीस, आठ चौके बत्तीस, चौदह आ गया। चौदह इंटू तीन कितना होता है, तो ये वाला पोर्शन पैंतालीस हो गया। Five by seven into three three six है, सात से तैंतीस काटा तो सात चौका अट्ठाईस आया, कितना बचा पाँच छप्पन, सात आठ छप्पन यहाँ पे आया, ठीक है। तो सात चौके अट्ठाईस, सात आठ छप्पन यहाँ पे अड़तालीस आ गया। अब अड़तालीस इंटू पाँच कैसे करेंगे, अड़तालीस इंटू पाँच हम गुणा नहीं लगेंगे करने, हम क्या करेंगे कि चालीस इंटू पाँच कितना होता है, चालीस इंटू पाँच होता है पाँच चौका बीस दो सौ, और आठ इंटू पाँच कितना होता है तो चालीस, दैट मीन ये कितना आता है हमारे पास दो सौ चालीस। जोड़ लेंगे, जोड़ेंगे कैसे, दो सौ यहाँ पर है, दो सौ यहाँ पे है, चार सौ हो गया, बतालीस यहाँ पे है, चालीस यहाँ पे है, तो मैं चालीस चालीस इसको लेता हूँ, चालीस यहाँ पे है, चालीस यहाँ पे है, तो कितना हो गया अस्सी और हो गया, तो दो सौ दो सौ दो सौ चार सौ हुआ था, अस्सी और हो गया, सोलह और दो अठारह और बच गया, तो अस्सी और अठारह कितना हो गया अट्ठानवे। तो आप क्या बोलेंगे फोर नाइन्टी एट आंसर। जिनको समझ आया वेरी गुड, जिनको नहीं आया उसका थोड़ा सा डिटेल सोल्यूशन देखेंगे कि मैंने बोला 36% ऑफ 600, 36% का मतलब होता है 100, ऑफ का मतलब होता है मल्टीप्लाई, तो ये हो जाएगा 600 plus three by eight of one one two plus five by seven multiply three three six, ये आपको बताना था। तो दो जीरो से दो जीरो कटी, छत्तीस इंटू छः करेंगे। अगेन अप्रोच सीखो आप कैसे करना है, ऐसे नहीं करेंगे कि छः इंटू छः छत्तीस बजा तीन छः तीन अठारह और तीन इक्कीस, ठीक है। देखो ये अप्रोच भी बेस्ट है, बट टाइम कंज्यूम करना है आपको, तो मैं ऐसे करूंगा छत्तीस इंटू छः मतलब तीस इंटू छः एक सौ अस्सी, छः इंटू छः छत्तीस, एक सौ अस्सी और छत्तीस कितना आ गया दो सौ सोलह। क्लियर। आगे प्लस, अब ये गुना सॉल्व होता तो आठ आठ एकम आठ कितना बचता तीन, बत्तीस, आठ चौका बत्तीस और चौदह इंटू तीन कितना आता है बतालीस, प्लस सात चौका अट्ठाईस, पाँच बचता, सात आठ छप्पन। अगेन मैं कैसे बोल रहा हूँ कि पाँच इंटू अड़तालीस आपको कैसे करना है कि पाँच इंटू चालीस कर लेंगे। पाँच इंटू चालीस करना बहुत सिंपल होता है कि फाइव इंटू फोर तो करना होता है सिर्फ, तो फाइव इंटू फोर ट्वेंटी, पर एक जीरो है तो दो सौ बन गया। ऐसे ही पा, पाँच इंटू आठ कितना आएगा चालीस, तो दो सौ एक था और चालीस एक था तो कितना आ गया दो सौ चालीस। अगेन इसको जोड़ने ऐसे नहीं लगेंगे कि छः और दो आठ और जीरो ऐसे, इसको हम कैसे जोड़ेंगे, हम बोलेंगे दो सौ यहाँ दो सौ यहाँ चार सौ हो गया, चालीस यहाँ चालीस यहाँ दो सौ यहाँ दो सौ यहाँ चार सौ हो गया, चालीस यहाँ चालीस यहाँ तो अस्सी और हो गया तो चार सौ अस्सी हो गया, और सोलह और दो यहाँ अठारह और यहाँ पे है तो अठारह चार सौ अस्सी और अठारह चार सौ अठानवे हो गया। ऑप्शन सी आंसर। क्लियर है, पर इतना टाइम नहीं है, इसलिए आपको क्या करना है, माइंड में क्वेश्चन को करना है, जैसे मैं फर्स्ट टाइम आपको अटेम्प्ट करवा रहा हूँ। बार बार आप इस वीडियो को देखेंगे आप चीज़ें सीख जाएंगे, बट पेशेंस चाहिए। चलो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन दिखा, भाग दिखा, ये ब्रैकेट वाला पोर्शन दिखा। अब मुझे तेईस से पाँच सौ पचहत्तर भाग करना है, कैसे करूंगा मैं, मुझे तेईस का टेबल आना चाहिए। अगर टेबल नहीं आता है तो थोड़ा बहुत तो मैं लगा ही सकता हूँ ना कि तेईस और सत्तावन यहाँ पे है, तो तेईस को कितनी बार गुणा करूँ कि सत्तावन आ जाए, तो तेईस और तेईस छतालीस होता है, और दोबारा तेईस करूँगा तो ज़्यादा हो जाएगा, मतलब तेईस इंटू दो छतालीस तो मेरे पास यहाँ पे हो गया। कितना बच गया छत्तालीस और दस छप्पन, तो यहाँ पे तो सत्तावन है, मतलब दस नहीं ग्यारह बचा, तो ग्यारह यहाँ पे बचा, पाँच यहाँ पे, तो एक सौ पंद्रह। अब तेईस इंटू कितना एक सौ पंद्रह, तो तेईस इंटू पाँच एक सौ पंद्रह होता है। कैसे लगा पता, मुझे दिखा यहाँ पे तीन और तेईस इंटू कितना एक सौ पंद्रह करता है, ये बात थी। मुझे दिखा यहाँ पे तीन और तीन इंटू कितना पंद्रह होता है, मतलब तो पाँच होता है, तो हमारे पास ये आएगा। जल्दी से चेक करूँ तो कैसे करूँगा कि बीस इंटू पाँच सौ और तीन इंटू पाँच पंद्रह, तो कितना हो गया एक सौ पंद्रह। तो ये चीज़ें माइंड में आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे पच्चीस बन गया इसका, पच्चीस इंटू पच्चीस ये तो छः सौ पच्चीस हो गया। माइंड में कर रहा हूँ मैं, लिखूंगा नहीं अब। छः सौ पच्चीस हो गया ये वाला पोर्शन हमारे पास, plus x into one by three of five, मतलब फाइव बाई थ्री एक्स बोल सकता हूँ मैं इसको। देखो एक्स यहाँ पे है one by three into five है, तो ये फाइव बाई थ्री एक्स हो गया, ठीक है। तो छः सौ पच्चीस जमा five by three of x बराबर है सात सौ पचास। अभी छः सौ पच्चीस उस साइड जाएगा तो घट जाएगा सात सौ पचास में से, ठीक है। तो छः सौ पच्चीस को सात सौ बनाने में कितना चाहिए, पचहत्तर चाहिए, और पचास और है, पचहत्तर और पचास कितना जाएगा एक सौ पच्चीस। तो मैं क्या बोल सकता हूँ कि ये वाला जो पोर्शन है five by three of x बराबर है कितना होगा एक सौ पच्चीस, फाइव बाई थ्री एक्स बराबर है कितना हो जाएगा सात सौ पचास माइनस छः सौ पच्चीस, जो कितना आया एक सौ पच्चीस। एक्स क्या आ जाएगा, अब ये फाइव उधर जाएगा बटे में चला जाएगा, तीन गुना में हो जाएगा, मतलब ये इसको ऊपर से ऊपर काट देगा, तो पाँच दूना दस पच्चीस, पाँच पंजे पच्चीस, और ये तीन जाके उधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो एक्स कितना आ जाएगा पिछहत्तर, ऑप्शन सी। आई बात समझ में, क्लियर? जिनको नहीं आई वो इसका एक तो डिटेल सोल्यूशन देखेंगे। देखो क्या करते हैं आप, पाँच सौ पिछहत्तर को भाग करते किससे, तेईस से, गुणा करते पच्चीस, प्लस यहाँ पे आपको पता है एक्स है गुणा वन बाई थ्री है इंटू फाइव है इंटू सेवन फिफ्टी है, ठीक है। तो तेईस से कटेगा, तेईस दूना छतालीस, कितना बचा ग्यारह एक सौ पंद्रह, तो कितना जाएगा पच्चीस। तो पच्चीस इंटू पच्चीस plus five by three of x बराबर है सात सौ पचास। पच्चीस इंटू पच्चीस कितना बन जाएगा छः सौ पच्चीस plus five by three of x बराबर है सात सौ पचास। फाइव बाई थ्री एक्स बराबर है सात सौ पचास माइनस छः सौ पच्चीस। तो ये सात सौ पचास में छः सौ पच्चीस जाएगा, तो मैं कैसे बोल रहा हूँ कि छः सौ पच्चीस को सात सौ बनाने में क्या लगेगा पिछहत्तर और पचास और है, तो ये कितना हो जाएगा एक सौ पच्चीस।
हेलो।
यहाँ से मैं आगे लिखता हूँ फाइव बाई थ्री एक्स बराबर है एक सौ पच्चीस, पाँच से एक हटा, पाँच दूना दस, पाँच पंजे पच्चीस, और ये तीन जाके उधर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो एक्स कितना आएगा seventy five, option three answer.
ममता, दो मिनट ना, पाँच मिनट वीडियो बना रही हूँ तो उसमें आवाज़ आ रही है ना। हाँ।
Clear है? आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन आपको देखा, सॉल्व करना शुरू किया, ठीक है। तो कैसे सॉल्व करेंगे, अप्रोच देखिए। आपको क्वेश्चन दिखा बॉडमास से ये ब्रैकेट सॉल्व होगी, ये ब्रैकेट सॉल्व होगी, उसके बाद दोनों को जोड़ देंगे, सॉल्व कर लेंगे। आपको यहाँ पे 26 दिखा, आपको यहाँ पे 169 दिखा। अब इसको आप भाग करने नहीं लगेंगे। आपको 26 में 13 दिख रहा है, 13 इंटू दो छब्बीस होता है, और आपको 169 में दिख रहा है कुछ कि 13 इंटू थर्टीन कितना होता है 169। दैट मीन एक तेरह यहाँ का एक तेरह काट देगा, तो यहाँ पे कितना बच जाएगा, सिर्फ तेरह बच जाएगा, और यहाँ पे कितना बचेगा दो, और वो दो इस सौ को काट देगा, ठीक है, तो दो सौ को काटेगा तो कितना आ जाएगा पचास, तो मतलब यहाँ पे पचास और बच जाएगा, तो मैं बोल सकता हूँ कि कितना बन जाएगा छः सौ पचास।
आई बात समझ? जिनको नहीं आई उनको मैं थोड़ा डिटेल में समझाता हूँ। मुझे one sixty nine zero zero divide by छब्बीस दिखा। अब मैं इसको काटने लगूंगा तो मेरी एक अप्रोच होनी चाहिए। अप्रोच क्या होनी चाहिए कि मेरे को 169 में तेरह इंटू तेरह दिख गया और इंटू हंड्रेड दिख गया। अब ये तेरह मेरे को क्यों दिखा? क्योंकि मेरे को नीचे भी तेरह दिखा, नीचे मेरे को दिखा क्या, थर्टीन इंटू टू दिखा। अब ये इसको काट देगा, ये दो हंड्रेड को काटेगा कितना आ जाएगा, पचास, तेरह पंचे पैंसठ, छः सौ पचास। आई थी बात समझ में? ऐसे ही आगे मुझे यहाँ पे पाँच इंटू पाँच इंटू पाँच दिख रहा है, इंटू टेन भी दिख रहा है, और मुझे यहाँ क्या दिख रहा है, भाग पच्चीस, पच्चीस में क्या दिख रहा है, पाँच इंटू पाँच, मतलब ये पच्चीस यहाँ के दो पाँच काट के सिर्फ यहाँ पे एक पाँच बचाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, फाइव इंटू टेन, मतलब ये वाला पोर्शन कितना हो जाएगा, फिफ्टी। छः सौ पचास और पचास सात सौ हो जाएगा, किसको सत्तर से गुना करें कि सात सौ आ जाए तो आप क्या बोलेंगे, टेन। क्लियर है? आई बात समझ में? इस तरीके से आपकी अप्रोच होनी चाहिए। जिनको नहीं आया समझ वो थोड़ा डिटेल देखेंगे इसका कि कैसे दिखा मेरे को क्वेश्चन। क्वेश्चन था मेरे पास वन सिक्स नाइन जीरो जीरो भाग छब्बीस प्लस पाँच का क्यूब इंटू टेन भाग में पच्चीस एक्स इंटू सेवेंटी। काटने लगे तो आप उसको काटने से ऐसे नहीं लगे काटेंगे कि तेरह दूना छब्बीस, तेरह इंटू तेरह, बस आपको चीज़ें दिमाग में दिखनी चाहिए कि तेरह इंटू तेरह है और यहाँ पे तेरह इंटू दो है, ठीक है। तो ये तेरह कटेगा तो सिर्फ दो बचेगा और यहाँ पे तेरह बचेगा, और दो इस सौ को काटेगा तो कितना बचेगा, पचास, तो ये कितना बन जाएगा, तेरह पंजे पैंसठ, छः सौ पचास। वैसे यहाँ पच्चीस दिखा, आपको पता है यहाँ पाँच इंटू पाँच इंटू पाँच होता है, मतलब सिर्फ यहाँ पे एक पाँच बचेगा तो ये कितना हो जाएगा, पचास, एक्स इंटू सत्तर, जोड़ेंगे तो सात सौ बराबर है एक्स इंटू सेवेंटी, सत्तर सत्तर कट जाएगा, कितना बचेगा, दस, तो एक्स कितना आ जाएगा, दस आंसर। क्लियर है जी? चलो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन देखा आपको सॉल्व करना शुरू किया। अब इसमें थोड़ी सी दिक्कत दिख रही है कि यहाँ पे अट्ठाईस पॉइंट इक्यानवे इंटू चार पॉइंट सतानवे है। इसमें दैट मीन ये क्वेश्चन ऐसे करना होता तो बहुत बहुत लेंथी है, बट इसमें कोई ना कोई बात छिपी है, और अब बात छिपी है इसकी स्टेटमेंट में। यहाँ पे मैंने अप्रोक्सीमेशन का क्वेश्चन आपको डाला है, तो इसमें एग्जामिनर क्या चाहता है कि आप एक्यूरेट वैल्यू ना निकाल के सिर्फ अप्रोक्सीमेट वैल्यू निकालें, और जब अप्रोक्सीमेट वैल्यू निकालनी है दैट मीन आपको अप्रोक्सीमेट टर्म्स ले सकते हैं। तो 28.91 की अप्रोक्सीमेट टर्म क्या होती है, उनतीस, और 4.97 की कितनी होती है, पाँच। तो उनतीस इंटू पाँच कैसे आएगा, कैसे कर सकता हूँ मैं? मैं ऐसे कर सकता हूँ कि बीस इंटू पाँच सौ और नौ इंटू पाँच पैंतालीस, तो सौ और पाँच कितना आ जाएगा, सौ और पैंतालीस कितना आ जाएगा, एक सौ पैंतालीस। या मैं ऐसे भी कर सकता हूँ कि मैं उनतीस इंटू पाँच ना करके तीस इंटू पाँच कर लेता हूँ, तीस इंटू पाँच कितना आ जाएगा, डेढ़ सौ। तो मुझे वन इंटू फाइव कम करना था, मतलब मुझे पाँच कम करना था, तो कितना आता है ये वन फोर्टी फाइव। क्लियर? तो ये वाला पोर्शन कितना बन गया, वन फोर्टी फाइव माइनस, इसको मैं बारह बोल सकता हूँ और इसको मैं छत्तीस बोल सकता हूँ, ठीक है, क्योंकि ये बारह के करीब है और ये छत्तीस के करीब है, और छत्तीस का रूट कितना आता है, छः, तो बारह छः कितना आ जाएगा, बहत्तर। प्लस इसको मैं क्या बोल सकता हूँ, नाइन, इसको क्या बोलूँगा मैं, चार बोलूँगा कि तीन बोलूँगा, तो आप बोलेंगे चार के करीब नहीं तीन के करीब है, तो क्या बोलेंगे तीन, तो नौ तिया कितना आ जाएगा, सत्ताईस। तो एक सौ पैंतालीस माइनस बहत्तर प्लस सत्ताईस, तो मैं ऐसे कर सकता हूँ कि एक सौ पैंतालीस और सत्ताईस जोड़ लेता हूँ पहले, तो एक सौ पैंतालीस एक सौ और बीस जोड़ लेता हूँ उसमें, एक सौ पैंसठ, एक सौ पैंसठ में सात जोड़ लूँ तो एक सौ पैंसठ और पाँच, एक सौ सत्तर और दो, एक सौ बहत्तर, एक सौ बहत्तर में से बहत्तर गया तो कितना आ जाएगा, हंड्रेड आंसर। क्लियर है बात? चलो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन दिखा, सॉल्व करना शुरू किया। जब सॉल्व करना शुरू किया तो सबसे पहले भाग करेंगे। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, सतारह चौंतीस कटा दो आएगा, तेरह दूना छब्बीस आएगा, छब्बीस और सोलह कितना आता है, छब्बीस और दस छत्तीस होता है, और छह और उसमें जोड़ेंगे तो कितना आता है, बतालीस। बतालीस में क्या जोड़ेंगे कि साठ आ जाए, तो बतालीस में मैं दस जोड़ूं तो बावन बन जाएगा, आठ जोड़ूंगा तो साठ बन जाएगा, मतलब जोड़ूंगा कितना, अठारह आंसर। बहुत सिंपल आंसर है, इसलिए मैं आपको इसको नहीं समझाऊंगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, इस टाइप का क्वेश्चन आपसे एग्जाम में डेफिनेटली पूछा जाएगा। करने की एक सिंपल सी ट्रिक होती है, वो आपको मैं समझाता हूँ। अगर मैं आप लोगों को इस क्वेश्चन को करने का बोलूँ तो आप कैसे सॉल्व करना शुरू कर देंगे। आप बोलेंगे कि मेरे को चौतालीस से एक बटा ग्यारह दिख रहा है तो मैं इसको सॉल्व करता हूँ। आप बोलेंगे चौतालीस इंटू ग्यारह करता हूँ, एक जोड़ता हूँ, कुछ यहाँ पे आएगा, बटे में ग्यारह आएगा, इस तरीके सबको खोल के फिर जोड़ने लग जाऊंगा, बट क्या हो जाएगा, कॉम्प्लेक्स हो जाएगा। ऐसे करने से चीज़ क्या हो जाएगी, कॉम्प्लेक्स हो जाएगी। तो इस चीज़ को सिंपल कैसे बनाएंगे वो हम देखते हैं। तो इसको सिंपल बनाने का तरीके के लिए आप एक बात समझिए, मैं आपको बोलता हूँ एक से एक बटा दो, आप क्या बोलेंगे इसको? अगर मैं डेसिमल में बोलूँ तो क्या होता है, ये वन पॉइंट फाइव होता है। कैसे करते हैं सॉल्व कि दो एकम दो और एक कितना बन गया, तीन बटा दो, दो से कटा दो एकम दो, एक कटता नहीं है, जीरो लगा तो डेसिमल लग गया, दो पॉइंट दस ऐसे। तो वन वन बाई टू का मतलब क्या होता है, वन बाई फाइव। यहाँ से एक बात और समझे कि एक तो ये है और ये आधा है, तो क्या हो रहा है यहाँ पे, ये एक और आधा जुड़ रहा है और मेरे पास वन पॉइंट फाइव बना दे रहा है। दैट मीन जब मैंने वन वन बाई टू लिखा, इसको मैं ऐसे लिख सकता था, ठीक है। अगर आप लोगों को ये बात पता है या ये बात समझ में आ गई, उसके बाद ऐसे क्वेश्चन करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। ये बात क्लियर है सबको। मैं बोलता हूँ टू वन बाई थ्री, तो मैं इसको बोल सकता हूँ two plus one by three, clear है। क्योंकि करना क्या होता है, इसको इससे गुणा करना होता है, जोड़ना होता है। तो ये बात आपको पता होगी तो इन क्वेश्चन को करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप क्या बोलेंगे, क्वेश्चन देखेंगे, आप बोलेंगे कि सब जगह क्या है, प्लस छिपा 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 है। दैट मीन ये forty four plus forty four plus forty four हो जाएगा, that mean forty four into four हो जाएगा। चार बार जोड़ जोड़ लें चीजों को या उतनी बार गुना करने की बात है ना, तो फोर्टी फोर इंटू फोर कैसे आ जाएगा, माइंड में करेंगे फोर्टी फोर इंटू फोर नहीं करेंगे, क्या करेंगे, चालीस इंटू चार अलग से कर लेंगे, चार इंटू चार अलग से कर लेंगे। चालीस इंटू चार कितना होगा, चार चौका सोलह, एक सौ साठ, और चार इंटू चार कितना होगा, सोलह, तो एक सौ साठ और सोलह कितना आ जाएगा, एक सौ छिहत्तर। तो मतलब ये forty four, forty four, forty four, forty four ने तो क्या बना दिया, वन सेवेंटी सिक्स। अब जोड़ने को क्या बचा, एक बटा ग्यारह जमा दो बटा ग्यारह जमा तीन बटा ग्यारह plus five by eleven. Simple सा एलसीएम लेंगे, ग्यारह आएगा, ऊपर का ऊपर जुड़ जाएगा, पाँच तीन आठ नौ दस से ग्यारह आ जाएगा, ग्यारह बटा ग्यारह कट के कितना आ जाएगा, एक। मतलब एक सौ छिहत्तर ये जुड़ना था और इन सब का जोड़ कितना आना था, एक ही आना था, तो हमारे पास आंसर कितना आना था, वन सेवेंटी सेवन, ऑप्शन वन। आई बात समझ में? चलो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन दिखा, सॉल्व करना शुरू कर दिया। तो यहाँ पे गुना होगा, उसके बाद यहाँ पे भाग होगा, प्लस ये ऑफ वाला पोर्शन होगा। चलो मैं इसको सॉल्व कर लेता हूँ। अब 40 परसेंट कितना होता है, आपको पता है परसेंटेज का मतलब होता है 100, तो चालीस बटा सौ, चालीस कटेगा बीस से, सौ कटेगा बीस से, जब बीस से चालीस कटेगा तो दो आएगा, जब सौ चालीस सौ बीस से कटेगा तो पाँच आएगा। दैट मीन ये कितना होता है two by five, two by five into five करेंगे मतलब पाँच से इसको काटेंगे तो पाँच से इसको काटेंगे तो यहाँ पे कितना आएगा तीस, और वहाँ पे कितना था दो, तो ये कितना बन गया साठ, मतलब ये वाला पोर्शन कितना बन गया सिक्सटी। अब ये वाला पोर्शन रहेगा सॉल्व करने को। एक तरीका तो मेरे पास यह है कि मैं आठ इंटू आठ चौंसठ करूँ, गुना नौ इंटू नौ इंटू नौ करूँ तो कितना होता है सात सौ उनतीस, और फिर भाग कर दूँ इस चीज़ को किससे, छः इंटू छः इंटू छः इंटू छः से, ठीक है। तो छः इंटू छः इंटू छः इंटू छः कितना होगा, छः इंटू छः छत्तीस इंटू छत्तीस, बात कॉम्प्लेक्स हो जाएगी। तो आपको यहाँ पे कुछ चीज़ें दिखनी चाहिए, और ये दिखेंगी कैसे, प्रैक्टिस करके। देखो अगर मेरी बात करें तो मुझे यहाँ पे क्या दिख रहा है, मुझे इस आठ में दिख रहा है दो और दोबारा दो, फिर दोबारा दो, two into two into two दिख रहा है, और यहाँ पे क्या दिख रहा है थ्री इंटू थ्री दिख रहा है। और तो डेट मीन सिक्स में भी क्या होता है three into two, that mean ये चीज़ें आपस में कट जाएंगी। तो मैं इसको करने लगता तो मैं कैसे करता, मैं लिखता कि आठ इंटू आठ है और nine into nine into nine भी है, और भाग किससे करना है six into six into six into six से करना है। अब काटते तो दो से काटता यहाँ पे चार आता, दो से काटता यहाँ पे तीन आता, तीन से मैं इसको काट लेता तो यहाँ पे तीन आता, सेम वैसे ही दो से काटता तो चार आता, दो से काटता तो तीन आता, तीन से ये तीन कट जाता। वैसे ही दो से काटते तो दो आते, दो से काटते तो यहाँ पे तीन आता, ये तीन से कट जाता तो यहाँ पे तीन आता, अगेन दो से इसको काटते तो कितना आता दो तीन छः, और तीन से तीन कट जाता, मतलब बचता क्या यहाँ पे सिर्फ चार और नौ। मतलब ये वाली चीज़ कुछ नहीं है, छलावा है, ये चीज़ है किसके बराबर, छत्तीस के बराबर। क्लियर है? गुणा करके भाग करने में जाएंगे लंबी प्रोसेस हो जाएगी। दैट मीन आपको ये चीज़ें, ये अप्रोच पता होनी चाहिए। ये छत्तीस था, ये अभी सॉल्व किया कितना बना two by five into one fifty, five से वन फिफ्टी कटा तीन आया, फिर तीस बन गया, और तीस इंटू दो कितना आ गया साठ, मतलब आंसर कितना आता है साठ और छत्तीस छियानवे। क्लियर है? आपको बात समझ आई नहीं आई थोड़ा और डिटेल में बताता हूँ। क्वेश्चन सॉल्व करते तो हम इस पोर्शन को देखो डिटेल में मैंने बता ही दिया, अब इससे ज़्यादा डिटेल में क्या बताऊँ। ये क्वेश्चन आप लोग समझ पाए होंगे, ठीक है। अगर नहीं किसी को समझ आए एक बार रिपीट करें वीडियो। चलो तो ये हमारे आज का लास्ट क्वेश्चन था। आई होप आपको कुछ बातें यहाँ पे सीखने में मिली होगी। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है यहाँ पे, number one point to be remember कि आपको परसेंटेज टॉपिक अच्छे से आना चाहिए, ठीक है। तो उसके लिए मैं आपको एक अलग से वीडियो दूंगा जिसमें आपको बस मैं परसेंटेज की थोड़ी ट्रिक्स एंड टिप्स बताऊंगा। सेकंड चीज़, आपको ये चीज़ लगा पता कि आपको बॉडमास से Simplification सॉल्व करना है, ठीक है। थर्ड चीज़, सॉल्व तो आप क्वेश्चन कर लेंगे पर कितने टाइम में करना है वो चीज़ इंपॉर्टेंट है। तो टाइम से अगर करना है तो आपको पेन के बिना करना पड़ेगा, पेन लेस क्वेश्चन करना पड़ेगा, जितना कम पेन हो उतना कम यूज़ करना पड़ेगा। और उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको कैलकुलेशन थोड़ी सी फास्ट।
तो ये वीडियो आप लोगों ने देखी होगी, ठीक है। किस कईयों को लगा होगा कि बहुत स्लो चल रहा है, कईयों को लगा होगा कि बहुत फास्ट चल रहा है। जिनको लगा फास्ट चल रहा है दैट मीन उनको चीज़ें पता नहीं है, और जिनको लगा स्लो चल रहा है दैट मीन उनको सब पता है, ठीक है। तो आप लोग अपनी अपनी कैपेसिटी के हिसाब से इस वीडियो को देखो। जिनको चीज़ें समझ आ रही है, जिनको चीज़ें पता है वो क्वेश्चन सॉल्व करो, आगे बढ़ो, और जिनको नहीं समझ आ रही है वो रिपीट करके अगेन इसको देखो, तभी आप एग्जाम में वो पाँच से दस क्वेश्चन आधे टाइम में कर पाएंगे और अपना टाइम दे पाएंगे बाकी क्वेश्चंस के लिए। चलो, तो नेक्स्ट क्लास में मैं आपके लिए एक और सेशन लेके आऊँगा Simplification का ही, और साथ ही साथ मैं आपको जल्दी से जल्दी एक परसेंटेज की वीडियो भी प्रोवाइड करवाऊंगा जिसमें आप कॉन्सेप्ट सीखेंगे। क्लियर है? इसके अलावा आप इस क्वेश्चन की जो pdf है वो आप Telegram Channel पे ले सकते हैं, उसका आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। तो Telegram Channel ज्वाइन कीजिए और इन क्वेश्चन की pdf भी लीजिए। साथ ही साथ जो नेक्स्ट सेशन होता है उसकी pdf भी मैं पहले ही उसमें शेयर कर देता हूं, ताकि आप लोग अपना एक अटेम्प्ट दे पाएँ कि आप कैसे क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे और करना कैसे चाहिए था। क्लियर है? तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, पढ़ते रहिए। All the best, thank you.